Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हॉट एप्लीकेशंस क्या होते हैं, उनके इंडिकेशंस, कॉन्ट्रा इंडिकेशंस और टाइप। तो हम जो हम उनका टाइप था लोकल ड्राई हीट एप्लीकेशंस, उसको डिटेल में देखेंगे। तो ये क्या होता है, एप्लीकेशन होता है ड्राई हीट का, किसके लिए, जिसको हम यूज़ करते हैं, वार्मर जो होता है एक एजेंट की तरह हम इसको यूज़ करते हैं जो कि वार्मर होता है हमारी स्किन से, और ये जो अप्लाई किया जाता है ड्राई फॉर्म में, जिसका कि बहुत ज़्यादा जो है लोकल इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। The application of dry heat means the use an agent warmer than the skin which is applied in a dry form to produce local effect, ठीक है। तो इसमें हम जो है डिस्कस करेंगे हॉट वाटर बोतल को, हीटिंग लैम्प्स को, इंफ्रारेड लैम्प्स को और अल्ट्रावायलेट लैम्प्स को। तो सबसे पहले आता है hot water bottle. Hot water bottle में क्या होता है, ये तो कॉमन मेथड होता है जो है ड्राई हीट को अप्लाई करने के लिए, और इसको क्या करते हैं थेरेपेटिक पर्पज या फिर जो कंफर्ट के मेथड से भी हम इसको जो है यूज़ करते हैं। इसके इंडिकेशंस क्या क्या हैं, कहीं अगर पेन है, पेन से रिलीफ के लिए, ठीक है, अगर बैक में पेन है, स्टमक में पेन है, डाइसेंट्री की प्रॉब्लम है या डिसमेनोरिया की प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं। अगर कहीं पे भी मसल स्पाज्म हो जाता है, हमारी मसल्स खिंच जाती हैं, तो वहाँ पे भी इसका यूज़ करते हैं। और अगर इन्फ्लामेशन हो रखी हो, वो कहीं पे स्वेलिंग आ रखी हो, या फिर जो हमारे अंदर जो है कंजेशन हो जाता है, चेस्ट में कंजेशन हो जाता है, तो वहाँ पे भी जो हम इसकी सिकाई करते हैं गर्म पानी डाल के बोतल में, ठीक है। तो या फिर जो यूरिन का रिटेंशन हो रहा है उससे रिलीफ लेने के लिए भी हम क्या करते हैं, सिकाई करते हैं, हॉट वाटर बोतल का हम जो है यूज़ करते हैं। उसके बाद आता है preliminary assessment of the patient, कि आप जो है ये प्रोसेस करने से पहले क्या-क्या चेक करोगे। तो सबसे पहले डायग्नोज चेक करना है और पे-, जो भी डॉक्टर हैं, जो भी फिजिशियन है, उसके ऑर्डर चेक करने हैं। उसके बाद आप क्या करोगे कि जो भी बॉडी पार्ट है जहाँ पे ट्रीटमेंट करना है, आप वहाँ देखोगे कि वहाँ पे कोई इंजरी तो नहीं है या फिर कोई लेजन तो नहीं है। अगर वहाँ पे कुछ भी होगा तो आप उसको वो ट्रीटमेंट नहीं दे सकते, क्योंकि उसकी वजह से उसको ज़्यादा पेन हो सकता है, ज़्यादा इन्फेक्शन भी हो सकता है। उसके बाद जो भी जनरल कंडीशन है पेशेंट की, कि वो हमारी जो भी कमांड्स है उसको फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, उसकी क्या एबिलिटी है, वो सारी चीज़ें हम चेक करेंगे। उसके बाद जो भी ड्यूरेशन होती है वो देखेंगे कि कितने ड्यूरेशन के लिए देना है, क्या ट्रीटमेंट है, कितनी फ्रिक्वेंसी होनी चाहिए, कैसे कैसे जो है डॉक्टर ने बोला है। अब उसके बाद आता है प्रिपरेशन कैसे करेंगे हम पेशेंट की। तो सबसे पहले क्या होता है, हमें पेशेंट को प्रोसीजर एक्सप्लेन करना होता है, जिससे कि क्या आता है, हमें भी कॉन्फिडेंस आता है, पेशेंट भी हमारे ऊपर ट्रस्ट करता है और वो कोऑपरेशन भी करता है, मतलब हेल्प भी करता है उस प्रोसीजर को करने के लिए। उसके बाद क्या करेंगे हम, प्राइवेसी मेंटेन करेंगे, स्क्रीन कर देंगे, मतलब पर्दे वगैरह लगा देते हैं ना, जिससे कि क्या होता है पेशेंट की प्राइवेसी मेंटेन रहती है। अगर उसकी ज़रूरत है तो हम वो कर देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या कर देंगे कि ड्रेप कर देंगे पार्ट को अकॉर्डिंग टू द नीड, जितनी नीड होगी, जितनी ज़रूरत होती है उस हिसाब से क्या कर देंगे, जो भी बॉडी पार्ट है उसको ड्रेप कर देंगे। उसके बाद पेशेंट को एक कंफर्टेबल पोजीशन दे देंगे और प्रिवेंट करेंगे चिल्स को, और क्या कर देंगे कि ब्लैंकेट से कवर कर देंगे, फिर या फिर जो बेड कवर होता है, जो भी रिक्वायरमेंट होती है उस हिसाब से उनसे कवर कर देंगे। अब उसके बाद आता है कि आर्टिकल्स क्या-क्या यूज़ होते हैं और क्या-क्या चीज़ होती है। तो सबसे पहले एक ट्रे लेंगे जिसमें क्या होगा, हॉट वाटर बोतल, होगी ये, और जिसमें और इसका क्या होगा, टावल या फिर जो कवर होता है उसका वो होगा। और ये क्या होता है, ये ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। आप लोगों ने पता नहीं रैशनले पहले देखा है या नहीं, तो यहाँ पे रैशनले का मतलब होता है कि जो भी आर्टिकल हम यूज़ कर रहे हैं या जो भी हम स्टेप यूज़ कर रहे हैं वो हम क्यों कर रहे हैं, उसका क्या रीज़न है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आता है दो जग लेंगे हम, एक में क्या रखेंगे गर्म पानी और दूसरे में क्या रखेंगे ठंडा पानी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है ना कि वो गर्म पानी इतना ही गर्म होगी पेशेंट को गर्म ना लगे, बस उसकी सिकाई हो जाए, क्या पता वो बहुत ज़्यादा ही गर्म हो या क्या पता वो बहुत ज़्यादा ही गर्म ना हो, बिल्कुल नॉर्मल सा ही हो जिससे इफेक्ट ही ना पड़े। तो क्या करेंगे हम, एक वो जग लेंगे जिसमें गर्म पानी हो और एक वो जग लेंगे जिसमें ठंडा पानी हो। उसके बाद डस्टर लेंगे एक, क्या करेंगे उससे कि बोतल को बाहर से उससे अच्छे से साफ़ कर देंगे पानी वगैरह डालने के बाद, कि उस पर बाहर से वो वेट ना रह जाए, क्योंकि उससे पेशेंट को जो है वो हो सकता है कोई भी मतलब उसको अनकंफर्टेबल फील हो सकता है, इरिटेशन हो सकती है। उसके बाद हम एक थर्मामीटर लेंगे ताकि हम जो टेम्परेचर चेक कर सकें, वैसलीन और ऑयल लेंगे ताकि हम वो स्किन पे अप्लाई कर सकें, ठीक है। उसके बाद एक किडनी ट्रे या पेपर बैग लेंगे जिसमें कि हम जो भी वेस्ट मटेरियल जो भी होगा हमारे प्रोसीजर के थ्रू वो हम उसमें कलेक्ट कर सकें। अब प्रोसीजर क्या होगा और क्या क्या रेशनल होते हैं, तो सबसे पहले हम हैंड वॉश करेंगे ताकि इन्फेक्शन ना हो। स्क्रीनिंग कर देंगे पेशेंट की, मतलब पर्दे वगैरह लगा देंगे जिससे पेशेंट भी रिलैक्स होगा, कंफर्ट रहेगा और उसकी प्राइवेसी मेंटेन रहेगी। उसके बाद जितने भी आर्टिकल्स हैं वो हम ट्रीटमेंट रूम से कलेक्ट करेंगे। इसकी वजह से हमारे जो टाइम होता है वो भी मैनेजमेंट होएगा, एनर्जी भी बचेगी और जितनी भी परफॉर्मेंस है वो पूरी एक अच्छे से हो जाएंगी और उसमें जो भी टास्क है हमारा अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। हम जो है हॉट और कोल्ड वाटर को मिक्स कर देंगे और टेम्परेचर चेक करेंगे ताकि अप्लाई करने पर उसकी रेंज नॉर्मल रहे। जो है आधी ही बोतल को फिल करेंगे हम पानी के साथ, अगर पूरी फुल कर देंगे तो अच्छा नहीं होगा और बहुत ज़्यादा वेट भी हो जाता है, और अगर वो एब्डोमिनल एरिया पे है तो वो मोल्डिंग वगैरह भी हो जाती है एरिया की। जब भी हम हॉट वाटर बोतल का यूज़ करते हैं तो हम उसको कितना मतलब हाफ ही फिल करते हैं, fill half to third part, ठीक है, टू थर्ड पार्ट जो होता है बोतल का वही फिल करते हैं, ठीक है, पूरी फिल कभी भी नहीं करते। उसके बाद क्या करेंगे, जितनी भी एयर होती है उसको एक्सपेल आउट कर देंगे और एक फ्लैट सरफेस पे रख देंगे और कोर कर देंगे उसको टाइटली, ठीक है। एयर को किस लिए करेंगे, ताकि वो कंडक्शन ऑफ हीट में इंटरफेयर ना करे, वो वरना क्या करती है, इंटरफेयर करती है कंडक्शन ऑफ हीट में। उसके बाद बोतल को बाहर से ड्राई कर देंगे और उसको ऊपर से नीचे करके उल्टा करके उसको चेक करेंगे कि कहीं उसमें कोई लीकेज तो नहीं है, क्योंकि अगर लीकेज होगी तो वो पेशेंट को इरिटेट करेगी, उसमें से पानी निकलता रहेगा तो पेशेंट को पेशेंट को जल भी सकता है, ठीक है। उसके बाद जो भी कवर है उसको बोतल को उसको अच्छे से प्रोटेक्टर से उसको कवर कर देंगे ताकि पेशेंट की स्किन पे डायरेक्ट रबर का कॉन्टैक्ट ना आए, क्योंकि वो हॉट रबर हो जाती है ना वो, तो वो फिर अच्छी नहीं, ठीक नहीं होती पेशेंट के लिए। उसके बाद उस प्लेस पे जहाँ पे नीडेड होती है ट्वेंटी टू थर्टी मिनट उसको रखेंगे, अगर ज़रूरत है, अगर ज़रूरी है तो हम उसकी पोजीशन को फिर चेंज कर देंगे।
जो मैक्सिमम इफेक्ट आना होता है वो ट्वेंटी टू थर्टी मिनट आ जाता है और उससे ज़्यादा जो है कोज हो सकता है टिश्यूज़ को कंजेशन में या किसी भी चीज़ में वो कोज कर सकती है टिश्यूज़ को। उसके बाद जो भी इन्फेक्शन एरिया है उसको देखेंगे, रेडनेस, पेन या स्वेलिंग तो नहीं है। अगर ऐसा कुछ है तो उसको पोजीशन उसकी चेंज कर देंगे ताकि बर्न्स की जो है वो ना हो। अब उसके बाद बारी आती है आफ्टर केयर की। आफ्टर केयर में क्या होता है, जो भी हॉट वाटर बोतल है हम उसको रिमूव कर देंगे और ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाएगा। फिर एरिया को जो है हम इंस्पेक्ट करेंगे कि उस पर रेडनेस तो नहीं है, अगर है तो उस पर वैसलीन या फिर ऑयल जो है हम अप्लाई कर देंगे। पेशेंट को कंफर्टेबल कर देंगे और जितने भी हमारे आर्टिकल्स थे उनको हम यूटिलिटी रूम में ले जाएंगे और जो भी बैग था जिसमें हमारा वेस्ट मटेरियल था उसको क्या, सॉरी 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 वो वेस्ट मटेरियल वाला बैग तो हम डिस्कार्ड ही कर देंगे। ये जो बैग था हम उसको बाहर लेके जाएंगे, अच्छे से बाहर से साफ़ करेंगे और, और उसको अच्छे से ड्राई कर देंगे by hanging it upside down. उसको उल्टा लटका के उसको क्या कर देंगे, सुखा सुखा देंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि अगर जब वो पूरा ड्राई हो जाता है तो वापस से उसमें थोड़ी एयर फिल करके उसको स्टोर करके रख देंगे। हैंड वॉश करेंगे, प्रोसीजर को अच्छे से रिकॉर्ड करेंगे, डेट, टाइम, एरिया, हर चीज़ के साथ। और उसके बाद क्या करते हैं कि ऑब्जर्व करते हैं पेशेंट की थेरेपेटिक इफेक्ट सॉरी इफेक्टिवनेस कितनी है, कितना उस पर इफेक्ट आया है।